हेलो स्टूडेंट, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, हर बार की तरह आज भी एक मॉक पेपर ही आप लोगों को मिलने वाला है। जी हाँ, हिंदी का मॉक पेपर वन Class 10 से रिलेटेड यूपी बोर्ड के जो भी स्टूडेंट जो तैयारी कर रहे हैं ऑनलाइन घर बैठे इस लॉकडाउन पीरियड में, तो बता दूँ आज सभी लोगों को कि कल का जो मॉडल पेपर इंग्लिश का था, सभी स्टूडेंट जो कि यूट्यूब फॉलो करते हैं मुझको, मेरे चैनल को फॉलो करते हैं, सब्सक्राइब कर चुके हैं, उन्होंने कल जो है बड़े अच्छे ढंग से जो मॉडल पेपर सेट लगाया था। कई बच्चों ने बहुत ही अच्छा प्रदर्शन किया, कई बच्चों ने गेन किया था 70 आउट ऑफ 65 तक नंबर बच्चों ने प्राप्त किए हैं, अपना अपना मूल्यांकन भी करवाया है। कई बच्चों ने व्हाट्सअप किया है मुझे, और मैं चाहता हूं कि आज जो पेपर आप लोग देखने जा रहे हो मॉक पेपर वन जो कि हिंदी से रिलेटेड है, यूपी बोर्ड के परीक्षा में ऐसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं, इसलिए अपनी तैयारी और भी ज़्यादा मजबूत कर लें, हमसे बने रहें, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलें। जी हाँ, चलिए पेपर स्टार्ट करते हैं यूपी बोर्ड से रिलेटेड, जो कि हो सकता है इससे कई क्वेश्चंस बोर्ड के एग्जाम में पूछ लिए जाएं। चलिए तैयारी और भी आसान कर देते हैं आप सभी लोगों की इस Ubians Classes चैनल के माध्यम से। चलिए स्टार्ट करते हैं। प्रश्न पत्र पहला जो कि मॉडल पेपर वन है हिंदी विषय का। चलिए बात करते हैं कौन-कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इसमें ऐड किए गए हैं, और उम्मीद करता हूं आप सभी लोग इस वीडियो को लाइव एंड तक जरूर देखोगे। अगर चैनल अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें, इसी तरह की नोटिफिकेशन सारे सब्जेक्ट से रिलेटेड आप लोगों को मिलती जाएगी, इसलिए बेल आइकन प्रेस जरूर कर दें। चलिए स्टार्ट करते हैं। तीन घंटे का समय आपको दिया जा रहा है, जैसे बोर्ड में दिया जाता है। पंद्रह मिनट आपको पढ़ने के लिए दिया जाएगा। हालांकि पढ़ने का काम तो मैं ही कर दे रहा हूं, समझाने का काम भी मैं ही कर दे रहा हूं, आपको सिर्फ बैठे बैठे सुनना है अच्छे से और समझ लेना है बोर्ड का पेपर। चलिए बात करते हैं कौन कौन से इंस्ट्रक्शन हैं जो आपको दिए जाएंगे बोर्ड के एग्जाम के पेपर के माध्यम से। नवीनतम पाठ्यक्रम जो कि तीस परसेंट जो कोर्स हटा दिया गया है वो बिल्कुल भी प्रश्न इसमें नहीं पूछे गए हैं। जी हाँ, नवीनतम पाठ्यक्रम और प्रारूप के अनुसार केवल एक प्रश्न पत्र पूर्णांक सत्तर अंकों का होगा। जी हाँ, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं तीस अंक आपको हिंदी के जो है विद्यालय से मिलेंगे। समय तीन घंटे पंद्रह मिनट का होगा, जिसमें आरंभ के पंद्रह मिनट आपको प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए दिए जाते हैं। थर्ड पॉइंट में आप लोगों से कहा है सभी प्रश्नों को अनिवार्य करना है, अनिवार्य लिखना है। प्रश्नों के अंक उनके सामने दिए गए हैं, अंकित किए गए हैं, तो आप लोग अपने मूल्यांकन जो घर बैठे अपना जो पेपर सॉल्व करेंगे वो घर बैठे भी अपना मूल्यांकन कर सकते हैं। जी हाँ, चलिए बात करते हैं प्रश्न संख्या एक के का की। तो का जो कि एक अंक का है, चलिए देखते हैं किस प्रकार से बोर्ड में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। पहला क्वेश्चन जिसमें आप लोगों से चार ऑप्शन कहे जाएंगे, उनमें से कोई एक ऑप्शन ही सत्य होगा या फिर असत्य होगा। तो क्वेश्चन देख लेते हैं क्या पूछा गया है। निम्नलिखित कथनों में से कोई एक कथन सही है, मतलब सत्य है, उसे पहचान कर आपको लिख देना है। जी हाँ, चार ऑप्शन है, कोई एक ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। चलिए पढ़ लेते हैं सारे ऑप्शन। पहला, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद एक कवि के रूप में प्रसिद्ध हैं। तो आप लोग अगर जानते हैं तो आपने अपनी जो है पाठ्य पुस्तक जो कि गद्य है, गद्य में आप लोगों ने पढ़ा भी होगा, आपके चैप्टर से रिलेटेड भी है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद क्या एक कवि के रूप में प्रसिद्ध हैं या फिर एक निबंधकार के रूप में प्रसिद्ध हैं? अगर आपको लगता है कवि के रूप में प्रसिद्ध हैं तो अगर आपको सही लगता है तो आप लिख सकते हैं, अगर आपको लगता है नहीं ये तो निबंधकार के रूप में प्रसिद्ध हैं तो आप मत लिखें। आगे पढ़ लेते हैं। क्या लिखूं के लेखक रामधारी सिंह दिनकर हैं। अगर आपको लगता है कि क्या लिखूं जो कि आपके पाठ्यक्रम में ये रचना शामिल है, जी हाँ, क्या लिखूं आपको पता होनी चाहिए कि आपके पाठ्यक्रम में ये तीसरा चैप्टर है जो कि लिखा गया है पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी के द्वारा। तो क्या लगता है कि इसके लेखक रामधारी सिंह दिनकर हो सकते हैं? अगर नहीं लगता है तो आप ये ऑप्शन छोड़ सकते हैं, तीसरा ऑप्शन पढ़ सकते हैं। तो तीसरा ऑप्शन क्या कह रहा है देखते हैं। ध्रुव स्वामिनी जयशंकर प्रसाद की क्या एक रचना है? अगर आपको लगता है जी हाँ ये रचना है तो आप लोग लिख सकते हैं। जबकि चौथा ऑप्शन में कहा है मुंशी प्रेमचंद एक समालोचक के रूप में प्रसिद्ध हैं, जबकि आपने यह भी पढ़ा था मुंशी प्रेमचंद जो कि एक उपन्यास सम्राट के नाम से जाने जाते हैं। कई तरह के उपन्यास इन्होंने लिखे हैं, 300 से ज्यादा उपन्यास इनकी रचनाएं उपन्यास विधा के माध्यम से लिखी गई है। जी हाँ, अगर आपको लगता है इन चारों में कौन सा बेटर ऑप्शन आपके अकॉर्डिंग सही है, आपकी तैयारी के हिसाब से जो सही लग रहा है, अपनी कॉपी में उसको लिख सकते हैं। पेपर लिखने का तरीका मैं पहले भी बता चुका हूं, आने वाले वीडियोस में आप लोगों को मैं और अच्छे से समझाऊंगा किस प्रकार से बोर्ड के पेपर को सॉल्व करें और कॉपी में किस प्रकार से लिखना है जिसमें आपको और अच्छे नंबर मिल सकें। चलिए स्टार्ट करते हैं अगले प्रश्न को, प्रश्न संख्या एक का खा। एक के खा में आप लोगों से पूछा गया है निम्नलिखित कृतियों में से एक कृति के लेखक का नाम बताना है। अगर आपको सारी कृतियां आती हैं तो आप लोग सारी लिख सकते हैं, लेकिन एक तो आना जरूरी है, इसलिए एक तो जरूर लिखें। अगर सारी लिख रहे हैं तो ये अच्छी बात है, आपकी प्रिपरेशन और अच्छी हो सकती है। जी हाँ, समय ले सकते हैं आप लोग, पंद्रह मिनट एक्स्ट्रा समय ले सकते हैं, क्योंकि पूछा तो एक ही गया है, लेकिन अगर आप लोग सब लिखना चाहते हैं तो सब लिख सकते हैं। प्रैक्टिस जितनी अच्छे से करेंगे उतने अच्छे मार्क्स आप लोग गेन कर पाएंगे। लेकिन बोर्ड में ऐसा बिल्कुल भी मत कीजिएगा, अगर एक पूछा गया है तो एक ही लिखना है। हाँ, प्रैक्टिस सेट में अगर आप लोग लिखना चाहें सारे तो आप लोग लिख सकते हैं। चलिए बात करते हैं क्या पूछा गया है। तो निम्नलिखित कृतियों में से किसी एक कृति के लेखक का नाम बताना है आप लोगों को। पहली कृति या पहली रचना सन्यासी है, इसके लेखक कौन हो सकते हैं? अगर आपको ज्ञात है तो ये अच्छी बात है, नहीं तो सेकंड ऑप्शन में देख लेते हैं रश्मि मानसा। तो चिंतामणि, त्रिवेणी, रश्मि मानसा, ये तीनों नाम एक साथ आप लोग याद कर लें। इससे आपको ये अच्छा लगेगा कि इन तीनों के रचनाकार एक ही हैं, तो कौन है वही आपको अपनी कॉपी में लिखना है। बिखरे पन्ने किसकी रचना है? उसके बाद चौथा जो रचना दी गई है आत्मकथा एक रचना है, इसके लेखक कौन है ये आपको बताना है। अगर चारों में से कोई एक ही आपको क्लियर आता है तो आप घबराएं नहीं, वही लिखें जो पूछा गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे आप लोगों से क्या पूछा गया है इसको देख लेते हैं। माटी की मूर्तें किस विधा की रचना है? ध्यान रखना, कई बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं ये विधा क्या होती है। तो हिंदी गद्य की कई विधाएं हैं, जैसे निबंध है, एकांकी है, नाटक है, कई तरह की विधाएँ होती हैं, उसी विधा को आप लोगों को बताना है कि माटी की मूर्तें जो कि एक रचना है जो किसी न किसी रचनाकार के द्वारा लिखी गई होगी, वो किस विधा में लिखी गई है, बस यही बता देना है। क्या माटी की मूर्तें निबंध है, क्या माटी की मूर्तें उपन्यास है, क्या एकांकी है, क्या नाटक है, क्या ये आत्मकथा है, क्या ये संस्मरण है, क्या ये आलोचना है, क्या है ये, बस यही लिखना है आपको। रचनाकार का नाम बिल्कुल भी नहीं लिखना है। तो इसलिए ध्यान रखें, क्वेश्चन जो भी पूछा जाए आंसर उतना ही लिखें, उससे ज्यादा बिल्कुल भी मत लिखें। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या पहले के घा में। घा का भी एक ही अंक निर्धारित है, मतलब जो पहला क्वेश्चन आएगा उसमें पाँच सेक्शंस बटे होंगे, का, खा, गा, घा, अंगा, और प्रत्येक आंसर के लिए आपको एक अंक दिए जाएँगे। तो कुल अंकों की संख्या हो जाएगी पांच। जी हाँ, पहले में आपको पांच, पांच अंक दिए जाएँगे। तो देखते हैं अगला प्रश्न घा वाला क्या पूछ रहा है। डायरी विधा के किसी एक लेखक का नाम बताइए। कौन से लेखक ऐसे हैं जो डायरी विधा का रूप प्रयोग करते थे, डायरी विधा में अपनी रचनाएँ लिखते थे, तो उनका नाम बता देना है। किसी एक लेखक का नाम बताना है, सिर्फ लेखक का नाम बताना है, किसी डायरी रचना का नाम नहीं बताना है। इसलिए ध्यान दें, प्रश्न जो पूछा जाए उत्तर उतना ही लिखे। अगला आखिरी उत्तर प्रश्न संख्या एक का, समालोचना विधा के किसी एक लेखक का नाम बताइए। समालोचनाएँ जिनके द्वारा लिखी गई हों उन्हीं की एक रचनाकार का नाम आप लोगों को लिखना है, अपनी कॉपी में उत्तर पुस्तिका में लिख लेना है। तो आप लोग प्रश्न संख्या एक के का, खा, गा, घा, अंगा समझ गए होंगे। उम्मीद है कि आप लोगों को आंसर आता भी होगा। अगर किसी का आंसर आपको नहीं आता है तो आप लोग घबराएँ बिल्कुल नहीं, ये बोर्ड का मेन पेपर नहीं है, आपको तैयारी के लिए अभी बहुत समय मिलेगा। अक्टूबर चल रहा है, काफी समय अक्टूबर का ही रह गया है, नवंबर आएगा, दिसंबर आएगा, जनवरी आएगा, फरवरी भी खत्म हो जाएगा, मार्च से बोर्ड परीक्षाओं का आयोजन किया जा रहा है, इसलिए ध्यान दें आपके पास प्रॉपर समय है। चलिए बात करते हैं प्रश्न संख्या दो के का की। यहाँ पर आपको पता चल गया होगा कि दो का जो का है वो एक तरह के शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन में आता है, जिसके अंक दो अंक निर्धारित हैं। क्वेश्चन आप लोगों से सिंपल पूछा गया है, रीतिबद्ध कवियों में से किन्हीं दो कवियों के नाम लिखने हैं। सिर्फ ध्यान दें यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ कवियों के नाम लिखने हैं, उनकी कोई भी रचना लिखने की कोई भी आवश्यकता आप लोगों को नहीं है। सिर्फ क्या करना है, हेडिंग डाल देना है रीतिबद्ध कवियों के नाम। तो नीचे क्या करना है, एक रीतिबद्ध और दूसरे रीतिबद्ध कवियों के नाम आप लोगों को लिख देना है और उनकी रचना बिल्कुल मत लिखिएगा। ध्यान रहे, अगर गलत हो गया तो आपके अंक काटे जा सकते हैं, इसलिए क्वेश्चन जितना पूछा जाए आंसर भी उतना ही लिखें। अगर आपको एक ही कवि का नाम याद है तो आप एक लिख सकते हैं, प्रश्न छोड़ने की कोई आवश्यकता नहीं है। अगर एक ही आता है तो एक ही लिख दें, क्योंकि एक लिखने पर आपको एक अंक दे दिए जाएँगे। जी हाँ, ऐसा बोर्ड में अच्छी बात है कि आप लोगों को मूल्यांकन जो भी होता है उसमें जितना भी आप लोग लिख के आते हैं उतने अंक आपको दिए जाते हैं, कम नहीं मिलने वाले, सब कुछ मिलेंगे अगर आप लोग पेपर के क्वेश्चंस छोड़ के बिल्कुल भी ना आए। सभी क्वेश्चन करें, कोशिश करें एक भी क्वेश्चन बिल्कुल छूटे ना, सारे क्वेश्चंस करके आने हैं। चलिए बात करते हैं प्रश्न संख्या दूसरे के खा की। तो तीन क्वेश्चन आएंगे, का खा गा। बोर्ड में भी ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे, का खा और गा। अंक बिल्कुल इसी तरह से बोर्ड में भी होंगे। पहले का में दो अंक, खा में दो अंक और गा में एक अंक, मतलब कुल अंकों की संख्या यहां पर हो जाएगी पांच। तो प्रश्न संख्या एक में पांच और प्रश्न संख्या दो में भी पांच अंक। चलिए बात करते हैं खा में क्या पूछा गया है। निम्नलिखित रचनाओं में से किन्हीं दो रचनाओं के रचनाकारों के नाम लिख लेना है। जी हाँ, जिस तरह से पहले क्वेश्चन में था उसी तरह से यहां पर भी दिया गया है। तो क्या पूछा है, चलिए पढ़ते हैं। दूसरे का खा में निम्नलिखित रचनाओं में से किन्हीं दो रचनाओं के रचनाकार के नाम लिखने। अगर दो नहीं आते, एक आता है तो एक ही लिखिए, एक नंबर भी मिल जाएगा। चलिए बात करते हैं कौन कौन सी रचनाएं दी गई हैं। पलाशवान ये पहली रचना है, इसके रचनाकार का नाम लिखना है। दूसरी है पल्लव, पल्लव रचनाकार के कौन है, पल्लव जो रचना है उनके रचनाकार कौन है ये लिख देना है। पंचवटी तीसरी रचना है, इसके रचनाकार का नाम बताना है। और अंततः अंत में परशुराम की प्रतिज्ञा ये किसकी रचना है ये आपको लिख देना है। ठीक है, समझ में आ गया। चलिए बात करते हैं गा की। गा में आप लोगों से पूछा गया है नई कविता की किसी एक कवि का नाम लिखिए। जी हाँ, नई कविता आप लोगों ने सुना होगा, नई कविता का संचालन, जी हाँ आप लोग याद आ गया होगा, नई कविता कुछ था। स्वतंत्रोत्तर युग के बाद आप लोगों ने नई कविताओं के संचालन के बारे में सुना भी होगा, प्रचलन के बारे में सुना ही होगा। उन्हीं के एक कवि का नाम आप लोगों को अपनी उत्तर पुस्तिका में लिख देना है। सिर्फ एक कवि का नाम लिखना है, उससे ज्यादा बिल्कुल भी लिखने की कोई आवश्यकता नहीं है। ना ही उनका किसी रचना का नाम लिखना है, सिर्फ और सिर्फ रचनाकार का नाम, सिर्फ और सिर्फ कवि का नाम लिख देना है, इसके अलावा कुछ मत कीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या तीन, जिसमें आप लोगों से पूछा जाएगा निम्नलिखित गद्यांशों में से किसी एक गद्यांश के नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर को लिखना है। जी हाँ, ध्यान रहे, नीचे दिए गए प्रश्न जो होंगे वो तीन हो सकते हैं, दो हो सकते हैं, एक हो सकता है, लेकिन जो अंक का निर्धारण है वो दो प्लस दो प्लस दो में है। इसका मतलब यहां पर प्रश्नों की संख्या तीन हो सकती है, अर्थात इस प्रश्न के उत्तर को सही लिखने के बाद आपको छह अंक दे दिए जाएंगे। चलिए बात करते हैं प्रश्न जो पूछा गया है वो किस गद्यांश का है, आप लोग थोड़ा सा अंदाजा लगाइए। चलिए मैं पढ़ के सुना देता हूं। बात करते हैं, जिंदगी को मौत के पंजों से मुक्त कर उसे अमर बनाने के लिए आदमी ने पहाड़ काटा है। किस तरह इंसान की खूबियों की कहानी सदियों बाद आने वाली पीढ़ियों तक पहुंचाई जाए, इसके लिए आदमी ने कितने ही उपाय सोचे और किए हैं। जी हाँ, उसने चट्टानों पर अपने संदेश खोदे, तोड़ो सॉरी ताड़ों से ऊंचे धातुओं से चिकने पत्थर के खंभे खड़े किए, तांबे और पीतल के पत्थरों पर अक्षरों के मोती बिखेरे और उसके जीवन मरण की कहानी सदियों के उतार पर सरकती चली आई, चली आ रही है।
जो आज हमारी अमानत विरासत बन गई है। जी हाँ, आपको लगता है ये जो गद्यांश पूछा गया है किस पाठ से पूछा गया है? प्रश्न संख्या एक में आप लोगों को उत्तर में यही लिखना है, उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखना है। जी हाँ, अगर संदर्भ आप लोग सही लिखते हैं, पाठ का नाम सही लिखते हैं, लेखक का नाम सही लिखते हैं, तो दो अंक आपको मिल जाएंगे। जी हाँ, दो अंक दे दिए जाएंगे। प्रश्न संख्या दूसरे में रेखांकित अंश की व्याख्या करनी है। ध्यान दें, जितने अंक या फिर जितने अंश रेखांकित किए गए हैं, रेखा मतलब जो भी अंडरलाइन शब्द या फिर दो जो भी अंडरलाइन जो वाक्य किए गए हैं जिनके नीचे लाइन खींची है, उन्हीं को आपको क्या करना है, व्याख्या करनी है। उसके अलावा व्याख्या करने की कोई आवश्यकता नहीं है। इसका आंसर लिखते समय ध्यान रहे, जो भी अंश जो रेखांकित है उसको आप लोग क्या करेंगे, जिंदगी डैश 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 सोचे और किए, ये जरूर लिख दें। उसके बाद व्याख्या करना स्टार्ट करें। इसके बारे में आप लोग समझ गए होंगे, दो अंक मिल जाएंगे। उसके बाद लास्ट में तीसरा क्वेश्चन, इंसान की खूबियों को अगली पीढ़ियों तक पहुंचाने के लिए, चलिए देखते हैं क्या है आगे। पहुंचाने के लिए आदमी ने कौन-कौन से उपाय किए हैं, तो आपको इसी गद्यांश में से इस प्रश्न के उत्तर को हल करना है। जी हाँ, समझ में आ गया। अगला प्रश्न खा है, तो ध्यान दें सिर्फ एक करना है। अगर आपको का नहीं आता है तो घबराएं बिल्कुल नहीं। जी हाँ, घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है, करना सिर्फ एक ही है, या तो का करेंगे या फिर खा करेंगे। चलिए, का नहीं आता, समझ में नहीं आ रहा, कोई बात नहीं, घबराने की आवश्यकता नहीं है, खा पढ़ लेते हैं। तो खा में क्या दिया है, चलिए पढ़ते हैं। मैं तो यही समझता हूं कि यदि हमें अपने समाज और देश में उन सब अन्यायों और अत्याचारों की पुनरावृत्ति नहीं करनी है जिनके द्वारा आज के सारे संघर्ष उत्पन्न होते हैं, तो हमें अपनी ऐतिहासिक, नैतिक चेतना या संस्कृति के आधार पर ही अपनी आर्थिक व्यवस्था बनानी चाहिए। अर्थात उसके पीछे वैयक्तिक लाभ और भोग की भावना प्रधान न होकर वैयक्तिक त्याग और सामाजिक कल्याण की भावना ही प्रधान होनी चाहिए। हमें प्रत्येक देशवासी को अपने सारे आर्थिक व्यापार उसी भावना से प्रेरित होकर करने चाहिए। वैयक्तिक स्वार्थों और स्वतत्वों पर जोर न देकर वैयक्तिक कर्तव्य और सेवा निष्ठा पर जोर देना चाहिए और हमारी प्रत्येक कार्यवाही इसी तराजू पर तौल जानी चाहिए। जी हाँ, तौली जानी चाहिए। तो आप लोग समझ गए होंगे, इसका जो उत्तर आप लोग लिखोगे तो उसमें भी आप लोगों को छह अंक दिए जाएंगे। तो दोनों में से कोई एक गद्यांश का ही आंसर आप लोगों को लिखना है। चलिए क्वेश्चन देख लेते हैं, कौन-कौन से क्वेश्चंस पूछे गए हैं। उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखना है, समझ गए होंगे, पहले की तरह ही संदर्भ लिखना है। दूसरे प्रश्न में रेखांकित अंश की व्याख्या, अर्थात कहां से कहां तक, मैं तो यही समझता हूं डैश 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 और आखिरी में भावना ही प्रधान होनी चाहिए। इतने ही अंश की व्याख्या करनी है, इसके अलावा कुछ भी नहीं करना है। चलिए आगे देखते हैं अंतिम प्रश्न की तरफ, दूसरे के खा का अंतिम प्रश्न।
हमारे देशवासियों के आर्थिक व्यापार किस भावना से प्रेरित होने चाहिए? आपको इसका उत्तर इसी पद्य सॉरी इसी गद्यांश में से ही ढूंढना है। तो उम्मीद है आप लोगों को समझ में आ गया होगा प्रश्न कैसे करना है, उत्तर कैसे लिखना है। जी हाँ, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं, प्रश्न संख्या चार। तो चार में आप लोगों को क्या करना है देख लेते हैं। छह अंक आपको मिले हैं, तो किस लिए मिले हैं? इसलिए मिलेंगे क्योंकि आप लोग पद्यांश का उत्तर देने में जब सक्षम हो पाएंगे, जब सही उत्तर लिखेंगे तब आपको छह अंक दे दिए जाएंगे। चलिए देख लेते हैं पूछा क्या गया है। निम्नलिखित पद्यांशों में से किसी एक का संदर्भ सहित व्याख्या कीजिए और उसका काव्य सौंदर्य स्पष्ट कीजिए। जी हाँ, ध्यान दें, काव्य सौंदर्य लिखना बिल्कुल ज्यादा जरूरी है। अगर आप काव्य सौंदर्य नहीं लिखते हो तब आपको अंक नहीं मिलेंगे, इसलिए काव्य सौंदर्य एक अलग से हेडिंग बना के काव्य सौंदर्य अवश्य लिखें। ध्यान दें, पद्यांश की व्याख्या तो आप लोग कर लोगे, लेकिन सौंदर्य जो लिखना है उसका एक अंक निर्धारित किया गया है। तो ध्यान दें, यहां पर लिखा है संदर्भ सहित व्याख्या और काव्य सौंदर्य, मतलब तीन चीजें पूछी गई हैं। सबसे पहला एक अंक आपको तब मिलेगा जब संदर्भ आप लोग सही लिखोगे, उसके बाद चार अंक तब मिलेंगे जब व्याख्या सही लिखोगे, उसके बाद एक अंक तब दिए जाएंगे जब काव्य सौंदर्य आपको सही से लिखना आएगा और सही से आप लोग लिख दोगे। जी हाँ, तब जाके छह अंक मिलेंगे। ध्यान दीजिए, अगर सिर्फ संदर्भ आता है तब भी संदर्भ लिख के आप लोग एक अंक प्राप्त कर सकते हो। छोड़ने का कार्य बिल्कुल मत कीजिए, बना के लिखिए, प्रयास कीजिए, अंततः आप लोग इसको कंप्लीट जरूर कीजिए। इसमें अंक छह हैं और छह अंक कम बिल्कुल भी नहीं होते। चलिए पढ़ लेते हैं क्या व्याख्या करनी है। तो दोनों में से कोई एक करना है। चरण कमल बंदव हरि राय, जाकी कृपा पंगु गिरि लंघे, अंधे कौ सब कुछ दर्शाई, बहिरव सुने गूंग पुनि बोले, रंक चले सिर छत्र धराई। उसके बाद सूरदास स्वामी करुणामय, बार बार बंदव तिही पाई। जी हाँ, आप लोग समझ गए होंगे इसके रचनाकार कौन होंगे। अगर रचनाकार याद आ गया है, कवि याद आ गए हैं, तो उम्मीद है आपको ये जो रचना है ये भी याद आ गई होगी। चलिए अगर नहीं आई तो अगला प्रश्न देख लेते हैं। ये दोनों में से कोई एक करना है, तो दूसरा थोड़ा सा टिपिकल हो सकता है, लेकिन घबराएं बिल्कुल नहीं, हो सकता है बहुत ज्यादा इजी हो। मेवाड़ केसरी देख रहा, केवल रण का न तमाशा था, वह दौड़ दौड़ करता था रण, वह मान रक्त का प्यासा था, चढ़कर चेतक पर घूम घूम करता सेना रखवाली था, ले महामृत्यु को साथ साथ मानो प्रत्यक्ष कपाली था। जी हाँ, आप लोग समझ गए होंगे कहाँ से ये रचना ली गई है, कहाँ से ये पंक्तियां ली गई है, किस रचना के रचना का, इस रचना के रचनाकार कौन है, ये सब आप लोग जानते होंगे। ध्यान दें, संदर्भ लिखना है, व्याख्या करनी है और काव्य सौंदर्य करना है, तभी जाके आपको छह अंक दिए जाएंगे। प्रश्न संख्या पांचवा, जिसमें आप लोगों से क्या पूछा जाता है, चलिए देख लेते हैं।
पांचवें में आप लोगों के सामने निम्नलिखित लेखकों में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय देना है और उसकी किसी एक रचना का नाम लिखना है। जी हाँ, ध्यान दें, जीवन परिचय देना है और उसकी किसी एक रचना का नाम लिखना है, सिर्फ एक रचना, मतलब आपको ध्यान होना चाहिए। इसको बहुत ही ज़्यादा लेंथी या फिर बहुत ही ज़्यादा बड़ा जीवन परिचय लिखने की कोई आवश्यकता नहीं है, सिर्फ जीवन परिचय लिख देना है। जीवन परिचय में उसमें कहाँ से जन्म हुआ, कहाँ मृत्यु हुई, इस बीच उन्होंने क्या क्या किया, भाषा शैली कैसी थी, शैली क्या थी, सब कुछ आप लोग लिख देंगे। उसके बाद इनकी रचना ज़्यादा लिखने की आवश्यकता नहीं है, सिर्फ एक पूछी गई तो एक लिखें, अगर कुछ नहीं दिया है तो आप लोग अपने मन से लिख सकते हैं। तो तीन है, तीन में से किसी एक लेखक के बारे में उनकी रचना लिखनी है, सॉरी उनकी जीवन परिचय लिखना है। तो पहला है डॉक्टर भगवत शरण उपाध्याय, दूसरा है रामचंद्र शुक्ल, तीसरा है जयशंकर प्रसाद। जी हाँ, तीनों में से किसी एक की रचना का नाम या सॉरी किसी एक रचनाकार के बारे में जीवन परिचय लिख देना है। दूसरा खा में देखते हैं, तीन अंक ऊपर वाले के लिए है और तीन अंक नीचे वाले के लिए है। अगर रचना नहीं लिख पा रहे हैं तो एक नंबर नहीं मिलेगा, कोई बात नहीं, घबराए बिल्कुल नहीं, कोशिश करें, एक रचना तो याद ही होगी। खा में देखते हैं क्या लिखा है, निम्नलिखित कवियों में से किसी एक का जीवन परिचय दीजिए तथा उनकी एक एक रचना का नाम भी लिखिए। रसखान, तुलसीदास और बिहारी लाल, तीनों में से किसी एक रचनाकार के जीवन परिचय के बारे में आपको संक्षेप में लिखना है। और ध्यान दें, दो अंक आपको जीवन परिचय के हैं और एक अंक जो आपको रचना के दिए जाएंगे। अगर रचना याद नहीं आ रही तो अपने पाठ्य पुस्तक से जो भी रचना दी गई है उसको आप लोग लिख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या छह की ओर। तो छह में आप लोगों से क्या पूछा है, चलिए देख लेते हैं। चलिए बात करते हैं प्रश्न संख्या छह की, जिसमें आप लोगों से पूछा जा रहा है क्या करना है इसमें, निम्नलिखित का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना है। जी हाँ, अनुवाद करना है हिंदी में। एक प्लस तीन बराबर चार अंकों का ये जो प्रश्न है उसका हिंदी अनुवाद आप लोगों को लिखना है। आप लोगों को चार अंक तभी दिए जाएंगे जब संदर्भ आप लोग सही लिखेंगे, उसमें एक अंक मिलेगा और तीन अंक इसकी व्याख्या के लिए आपको दे दिए जाएंगे। चलिए बात करते हैं क्या पूछा गया है, क्वेश्चन क्या था समझ में आ गया, उसके बारे में आप लोगों को समझ में और अच्छे से मैं बता देता हूं क्या करना है। सामने आपके एक पूरा पूरा गद्यांश लिखा है, संस्कृत का पूरा पूरा एक गद्यांश लिखा हुआ है, पैराग्राफ दिया हुआ है, इसी की व्याख्या करनी है, इसी का संदर्भ करना है। संदर्भ सबसे ऊपर लिखते हैं, उसके बाद व्याख्या लिखेंगे हिंदी अनुवाद में। तो क्या है समझ लेते हैं। अस्माकं संस्कृतिः सदा गतिशीला वर्तते, मानव जीवनं संस्कर्तुम् एषा यथा समयं नवां नवां विचारधारां स्वीकरोति, नवां शक्तिं च प्राप्नोति। अत्र दुराग्रहः नास्ति यत् युक्तियुक्तं कल्याणकारि च तदत् सहर्ष गृहीतं भवति। एतस्य गतिशीलतायाः रहस्यं मानवजीवनस्य शाश्वतमूल्येषु निहितं। तद् यथा सत्यस्य प्रतिष्ठा सर्वभूतेषु समभावः विचारेषु औदार्यम् आचार्ये दृढ़ता चेति। जी हाँ, इतने ही व्याख्या का आपको हिंदी अनुवाद कर देना है, अपनी कॉपी में लिख देना है। और ध्यान रहे संदर्भ जरूर लिखें, आप लोगों को ज्ञात होगा किस प्रकार से संदर्भ संस्कृत के लिए लिखा जाता है, उसी तरह से आप लोगों को लिखना है। ध्यान रहे संदर्भ लिखने का जो तरीका होता है आप लोगों को अपने टीचर के माध्यम से बताया भी गया होगा, उसी तरह से लिखें।
उसके बाद अगर आपको नहीं आता है व्याख्या, इतनी बड़ी व्याख्या करनी नहीं आती है, तो सिंपल सी चीज आप लोगों को दी गई होगी, एक गद्यांश होगा और एक पद्यांश होगा, दोनों में से कोई एक ही आपको करना है संदर्भ और हिंदी अनुवाद के साथ में। जी हाँ, अगर ऊपर वाला नहीं कर पा रहे हैं, कठिन लग रहा है, तो आप ही लोगों के लिए नीचे पद्यांश दिया है जिसका हिंदी अनुवाद आपको करना है। चलिए देख लेते हैं क्या है। माता गुरुतरा भूमि खात पितोच्चरस तथा, उसके बाद मनः शीघ्रतरम वातात चिंता बहुतरी तृणात। जी हाँ, इसका हिंदी अनुवाद अगर आपको ज्ञात है तो आप लोग अपनी कॉपी में लिख सकते हैं, नहीं तो पद्यांश का अगर नहीं आता है तो गद्यांश की व्याख्या आप लोग अपनी कॉपी में लिखें। चलिए सातवें का का चलते हैं, देखते हैं कितने अंक का है। जी हाँ, दो अंकों का होगा और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज ध्यान दें, अपनी पाठ्य पुस्तक से कंठस्थ किया हुआ, याद किया हुआ एक श्लोक लिखना है जो इस प्रश्न पत्र में ना आया हो। अगर आप लोग लिख दोगे माता गुरुतरा भूमि, अगर ये श्लोक लिख देते हो तो आपको अंक मिलने वाले नहीं हैं। तो आपको लिखना क्या है, आप लोगों ने श्लोक दो याद किए होंगे तो दूसरा श्लोक जो रह गया होगा या फिर दो श्लोक जो इसमें पूछे नहीं गए हैं उसी को याद करके आप लोगों को यहाँ पर लिख देना था, तो लिख दीजिए, दो अंक आपको तभी दिए जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे प्रश्न संख्या सात का खा। जी हाँ, सात के खा में क्या पूछा गया, चलिए देख लेते हैं। निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं दो के उत्तर संस्कृत में देने हैं आपको, तो दो के ही उत्तर आप लोगों को संस्कृत में देने हैं, जिसके अंक आप लोगों को दो दिए जाएंगे। प्रत्येक अंक एक, प्रत्येक प्रश्न एक अंक का है। तो देख लेते हैं कितने पूछे गए हैं। चार में से किन्हीं दो का उत्तर ही कॉपी में लिखना है। चलिए प्रश्न सुन लेते हैं। वाराणसी नगरी कस्याः कूले स्थिता, तो किस नदी के किनारे स्थित है यह आपको बताना है। तो वाराणसी नगरी कस्या कूले स्थिता, कहाँ किस चीज के किनारे स्थित है, तो आप लोगों ने पढ़ा होगा। सेकंड प्रश्न है, वीरः केन पूज्यते। जी हाँ, वीरः केन पूज्यते दूसरा प्रश्न है, इसका उत्तर अगर आपको ज्ञात है तो आप लोग लिख सकते हैं। तीसरा प्रश्न, अमुखो अपि कः स्फुट वक्ता भवति। तीसरा है। चौथा प्रश्न पूछा गया है, भारतीय संस्कृति कीदृशी वर्तते। जी हाँ, चौथा प्रश्न भी आप लोगों को बताया गया है। इन चारों में से किन्हीं दो प्रश्न के उत्तर को आपको लिखना है, इससे ज्यादा बिल्कुल मत करें। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या आठ के का की ओर। तो आठ के का में आप लोगों से क्या पूछा गया है, चलिए देख लेते हैं। लिखा है, निम्नलिखित पंक्तियों में से प्रयुक्त रस को पहचान कर लिखें। या तो आपको क्या करना है, रस को पहचानना है या फिर अथवा वाला प्रश्न करना है। तो ध्यान दें, दो अंक आपको रस के मिलने वाले हैं। तो पढ़ लेता हूं क्या पूछा गया है का में। एक यहां पर क्या लिखा है, एक पंक्तियां यहां पर दी गई हैं, चार पंक्तियां लिखी हैं, आपको पहचानना है इसमें कौन सा रस का प्रयोग किया गया है। अगर ये लिख लेते हैं उसके बारे में आप लोगों को उनके बारे में रस के बारे में लिख देना है। तो शोक विकल सब रो वही रानी और रूप शील बल तेज बखानी, करहि विलाप अनेक प्रकारा, परहि भूमितल बारहि बारह। जी हाँ, अगर आप लोग ज्ञात है या फिर आप लोग जान गए हैं इसमें कौन सा रस प्रयोग किया गया है, इसका नाम ही लिख देना है, सिर्फ आपको अंक दे दिए जाएंगे। अगला है अथवा करके हास्य रस की परिभाषा उदाहरण सहित लिख देनी है। अगर आप लोग हास्य रस की परिभाषा लिख देते हैं और एक उदाहरण, एक एग्जाम्पल आप लोग सही ढंग से लिख देते हैं तो आपको दो अंक मिल जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है का के बाद खा आता है तो खा को पढ़ लेते हैं। प्रश्न संख्या आठ का खा क्या पूछा है? उत्प्रेक्षा अथवा उपमा अलंकार की परिभाषा उदाहरण सहित देनी है। तो ध्यान दें, उत्प्रेक्षा या फिर उपमा दोनों में से कोई एक ही अलंकार आपको अपनी उत्तर पुस्तिका में करना है, परिभाषा सहित उदाहरण सहित लिख देना है। दो अंक इसके भी निर्धारित हैं। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या आठवें का गा। तो क्या है? निम्नलिखित में से प्रयुक्त छंद को पहचान कर लिखना है या फिर आपको क्या करना है देख लेते हैं। उसके बाद कोई क्वेश्चन नहीं दिया गया है तो कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है, हो सकता है आपसे सिर्फ और सिर्फ छंद पहचान के ही पूछा जाए, लेकिन वैसे यहाँ पर थोड़ा सा मिसिंग है। कभी-कभी इस तरह के क्वेश्चन दो बार में आते हैं, अथवा करके भी पूछा जाता है। चलिए अथवा नहीं आया तो घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है, आपके टीचर के द्वारा आपको समझाएगा किस प्रकार से छंद को पहचान सकते हैं। चलिए देखते हैं कौन सा प्रश्न है, कौन सी पंक्तियां यहाँ पर दी गई हैं, वो पंक्तियां किस छंद से संबंधित हैं, पढ़ लेते हैं। बंदौ मुनिपद कंजु रामायण जिहि निर्मयौ, तो ये है पहला पंक्ति जो कि लिखी हुई है। सखर सुकोमल मंजु दोष रहित दूषण सहित, तो ये पंक्तियां आपके पाठ्य पुस्तक से ही या फिर आपके जो है रिलेटेड छंद से ही दी गई हैं। आपको क्या कहना है, पहचानना है इसमें कौन सा छंद प्रयोग किया गया है और उसको लिख देना है। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा तो आप एक काम कर सकते हैं, या तो आप सोरठा छंद को परिभाषित उदाहरण सहित लिखें तो ये काम कर सकते हैं, या फिर ऊपर दिए गए जो यहाँ पर छंद दिया गया है इसमें कौन सा छंद प्रयोग किया गया है, इन पंक्तियों में कौन सा छंद प्रयोग किया गया है ये बताना है आपको, या तो ये करें या फिर सोरठा छंद की परिभाषा उदाहरण सहित लिख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या नौ के काम में। तो क्या पूछा गया है, निम्नलिखित उपसर्गों में से किन्हीं तीन के, ध्यान दें किन्हीं तीन के मेल से एक एक शब्द बनाना है, तो एक ही एक शब्द बनाना है और तीन के उपसर्ग का यूज करते हुए एक एक शब्द बनाने हैं। तो दिए कितने गए हैं, पांच। कौन कौन से हैं देख लेते हैं। अप, दूसरा है अनु, तीसरा है निर और चौथा है अभि और अंततः क्या है सु। तो इन सभी से, इन सभी उपसर्गों में से किन्हीं तीन उपसर्गों के एक एक शब्द को आपको लिख देना है अपनी कॉपी में और आपको तीन अंक दे दिए जाएंगे। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या नौ के खा में। तो खा में आप लोगों से क्या पूछा गया आइए जान लेते हैं। अगला है प्रश्न संख्या नौ का खा, निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रत्ययों का प्रयोग करके एक एक शब्द बनाना है। ध्यान दें कितने प्रत्यय का प्रयोग करना है, सिर्फ और सिर्फ दो। और क्या करना है, कितने शब्द बनाने हैं, एक एक शब्द बना के आपको लिख देना है। तो कौन कौन से प्रत्यय हैं देख लेते हैं। चार प्रत्यय में से कोई दो ही प्रत्यय का इस्तेमाल करके एक एक शब्द बना देने हैं। तो पहला है वट, दूसरा है पन, तीसरा है त्व और अंततः क्या लिखा है आई। तो चारों में से किन्हीं दो का इस्तेमाल करते हुए, इस दो का प्रयोग करते हुए आपको एक एक शब्द बना देना है। चलिए अगला बढ़ते हैं प्रश्न संख्या गा।
तो गा में आप लोगों के सामने क्या लिखा है देख लेते हैं। निम्नलिखित में से किन्हीं एक समास की परिभाषा उदाहरण सहित देनी है आपको, द्विगु समास या फिर द्वंद्व समास। जी हाँ, एक समास जो बहुव्रीहि समास था, कर्मधारय समास था, हो सकता है आपकी पाठ्यपुस्तक में शामिल न किया गया हो, इसलिए वो पूछा नहीं गया है। तो आपको पता होना चाहिए द्विगु समास क्या होता है। ध्यान दें, द्विगु समास क्या होता है ये आपको ध्यान देना है, द्वंद्व समास क्या होता है ध्यान देना है, इन्हीं से रिलेटेड आपको उदाहरण भी लिखना है। इसके आपको दो अंक दिए जाएंगे जब आप उदाहरण सहित इसके बारे में परिभाषा दे पाओगे। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या घा की ओर। निम्नलिखित में से किन्हीं दो के तत्सम रूप लिखने हैं आप लोगों को। तो तद्भव दे रखे गए हैं, आपको तत्सम लिखने हैं। तो तत्सम मतलब तत्समान, मतलब संस्कृत के समान शब्दों को हम लोग तत्सम शब्द कहते हैं। चलिए देखते हैं, चार में दो करने हैं, दो के तत्सम ही लिखने हैं। पहला है नेह, दूसरा है कृपा, तीसरा है निर्गुण और चौथा है सावन। तो चारों में से किन्हीं दो के ही उत्तर दें, दो अंक आपको तभी मिलेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं नौ के अंगा। तो अंगा में क्या है आइए देख लेते हैं। प्रश्न संख्या नौ का अंगा, निम्नलिखित में से किन्हीं दो के दो दो पर्यायवाची शब्द लिखने हैं। सिर्फ ध्यान दें, दो के ही दो दो पर्यायवाची शब्द लिखने हैं। पहला है आग, दूसरा है ब्रह्मा, तीसरा है हवा और चौथा है कृष्ण। तो दो का ही यूज करना है, दो का ही प्रयोग करना है और दो दो शब्द बनाने हैं। समझ गए होंगे, दो अंक आपको दे दिए जाएंगे। प्रश्न संख्या दस का का देख लेते हैं क्या पूछा गया है। निम्नलिखित में से किन्हीं दो संग निम्नलिखित में से किन्हीं दो में संधि कीजिए तथा संधि का नाम भी दीजिए। अगर संधि कर ले जाएंगे तो एक अंक दिया जाएगा और संधि का नाम आपने सही बताया तो आपको एक अंक दे दिया जाएगा। तो आप लोग समझ गए होंगे क्या करना है। निम्नलिखित में से किन्हीं दो में से संधि की करनी है और संधि का नाम भी बताना है। चार संधियां दे दी गई हैं, आपको क्या करना है, संधि बना देनी है पूरी और संधि का नाम भी बता देना है। तो पहला है गुरु प्लस आदेश, इसको बोलते हैं गुरु धन आदेश, या दूसरा देखते हैं अभिधन उदय, तीसरा है इति धन आदि और अंतिम में लिखा है सुधन आगतम। तो इन चारों में से किन्हीं दो के संधि करनी है और संधि का नाम भी बताना है, तब आपको दो अंक दिए जाएंगे। ध्यान में समझ में आ गया। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या दस का खा। तो खा में क्या पूछा गया है देख लेते हैं। प्रश्न संख्या दस, दस के खा में क्या पूछा गया है। निम्नलिखित शब्दों में से या सॉरी निम्नलिखित शब्दों के चतुर्थी विभक्ति, ध्यान दें चतुर्थी विभक्ति बहुवचन के रूप ही लिखना है। चतुर्थी विभक्ति बहुवचन के रूप लिखना है। या तो पहले में दिया है नदी अथवा मधु, दोनों में से कोई एक का बताना है, और दूसरे में अस्मद, इन दोनों के दोनों आंसर आप लोगों को देना है। ध्यान दें, पहले में दो भाग बटे, दोनों में से कोई एक, और अंतिम में सेकंड में एक ही दे रखा गया, वो भी आपको कंपलसरी लिखना है। बस पहले में ऑप्शन दे दिया गया है, या तो नदी का करें या फिर मधु का करें। चतुर्थी विभक्ति बहुवचन का रूप आप लोगों को लिखना है। दो अंक आप लोग समझ गए होंगे, एक अंक नदी अथवा मधु के लिए है और दूसरा अस्मद के लिए है।
दसवें का गा, निम्नलिखित में से किसी एक धातु का ध्यान रखना। अब यहाँ पर एक ही धातु का क्या करना है, लकार बताना है, पुरुष बताना है और साथ में वचन बता देना है। तो ध्यान रखना चार चीजें बतानी है, किसी एक धातु धातु बताना है, उसके बाद लकार बताना है, उसके बाद पुरुष बताना है और अंततः वचन बताना है। तो चारों चीजें बताएंगे तब आपको दो अंक मिलेंगे, मतलब आधा आधा एक एक करके है इसी तरह से। आधा धातु बताने के लिए, आधा लकार बताने के लिए, आधा पुरुष बताने के लिए और आधा वचन बताने के लिए, तब आपको दो अंक मिल जाएगा। तो दोनों में से कोई एक करना है, या तो अपठाम बता दीजिए या हसहे बता दीजिए, सॉरी हसे बता दीजिए, दोनों में कोई एक ही बताना है, कौन सी धातु है, कौन सा लकार है, कौन सा पुरुष है और कौन सा वचन है। जब ये चारों सही से हेडिंग वाइज आप लोग लिख दोगे तब आपको दो अंक दे दिए जाएंगे। अगर दो गलत हो गए तो एक अंक मिल गया, अगर तीन गलत हो गए तो डेढ़ अंक मिल गए, अगर चारों सही होंगे तो आपको दो अंक मिल जाएगा। समझ में आ गई बात कैसे करना है, समझ में आ गया। दसवें का घा में क्या करना है चलिए देख लेते हैं। लिखा हुआ है प्रश्न संख्या दस का घा में निम्नलिखित वाक्यों में से किन्हीं दो के संस्कृत में अनुवाद करने हैं आपको, और आपको क्या करना है, दो के संस्कृत के अनुवाद करने हैं और एक एक अंक दिए जाएंगे, कुल अंकों की संख्या दो। तो देख लेते हैं कौन कौन से हिंदी अनुवाद यहाँ पर आया है, इसी को संस्कृत में कन्वर्ट कर देना है। व्यक्तिगत स्वार्थ से देश हित का बड़ा, सॉरी व्यक्तिगत स्वार्थ से देश हित बड़ा होता है, पहला है। चंद्रमा का उदय हो रहा है, दूसरा है। विद्यार्थी को पढ़ना चाहिए, तीसरा है। वाराणसी गंगा के पावन तट पर स्थित है। जी हाँ, चारों में से किन्हीं दो के संस्कृत में अनुवाद करने हैं तभी आपको दो अंक दिए जाएंगे। तो चार में दो तो बहुत आसान है, दो थोड़े टिपिकल मान सकता हूं, लेकिन दो तो आसान है, आप लोग आसानी से कर सकते हो। बोर्ड में भी बिल्कुल इसी तरह से पूछे जाते हैं प्रश्न, दो टिपिकल हो सकते हैं लेकिन दो बहुत ही ज्यादा आसान होते हैं। प्रश्न संख्या ग्यारह में देख लेते हैं क्या पूछा गया है। निम्नलिखित विषयों में से चार विषय दे दिए गए हैं, इनमें से किसी एक विषय पर निबंध लिखना है। जी हाँ, निबंध में आपको छह अंक दिए जाएंगे। कौन-कौन से निबंध का विषय दिया गया है यहाँ पर? पहला जो विषय है व्यावसायिक शिक्षा का महत्व, मतलब जो व्यावसायिक शिक्षा होती है उसी का महत्व आप लोगों को लिखना है, निबंध के रूप में पूरा निबंध लिख देना है। उसके बाद अगर आप ये नहीं लिख पाते हैं तो किसी यात्रा का वर्णन आप लोग संक्षेप में निबंध के माध्यम से पूरा हेडिंग जैसे लिखते हैं, हेडिंग सहित लिख देनी है। या फिर ये भी नहीं कर पा रहे हैं तो तीसरा देख लेते हैं विषय, जीवन में परोपकार का महत्व। तो परोपकार का क्या महत्व है इसी के बारे में आप लोग निबंध लिखें। अगर आपको ये भी नहीं आता तो अंतिम में स्वदेश प्रेम, अपने प्रेम, अपने देश से प्रेम आप लोग करते हैं, इसी को निबंध के रूप में आप लोगों को लिख देना है। जी हाँ, समझ में आ गया होगा आप लोगों को पूरी चीज। उसके बाद प्रश्न संख्या बारह, तो आप लोग जिस जिले के निवासी हैं उस जिले के लिए एक निश्चित पाठ्यक्रम में निश्चित खंड काव्य के आधार पर ही आपको अपने प्रश्नों का उत्तर देना है। ध्यान दें, लखनऊ जिले में अगर है तो आप लोग जानते होंगे लखनऊ जिले के लिए जय सुभाष खंड काव्य है। उसी तरह से अन्य जिलों की अगर हम बात करते हैं, बात करते हैं अन्य जिलों की, अन्य जिले जैसे मान लेते हैं मेरठ की बात करते हैं तो वहां पर क्या है, कर्मवीर भारत के बारे में है, भरत के बारे में है, तो वो अलग चीज है, अलग विषय हो गया। तो अलग जिले में अलग खंड काव्य हो सकता है, घबराए बिल्कुल नहीं, अपने शिक्षक से पूछ सकते हैं कि आपके पाठ्य पुस्तक पुस्तक में कौन सा खंड काव्य है। चलिए बढ़ते हैं, सारे खंड काव्य के प्रश्न उत्तर देख लेते हैं, प्रश्न देख लेते हैं कौन सा प्रश्न पूछा गया है। तो लिखा क्या पहले तो ये देख लें, अपने पठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक प्रश्न का उत्तर देना है। समझ में आ गई बात? अपने पठित खंड काव्य के आधार पर जो भी खंड काव्य आपने अपनी पाठ्य पुस्तक में पढ़ा है उसी के आधार पर निम्नलिखित में से नीचे दिए गए प्रश्नों में से किसी एक प्रश्न का उत्तर देना है। तो ध्यान में आ गई बात आप लोगों को, किसी एक का, या तो पहला करें या दूसरा करें। तो अपने अपने पाठ्यपुस्तक से ही रिलेटेड देख लेते हैं खंड काव्य। पहला खंड काव्य का में दे दिया गया है, मुक्तिदूत खंड काव्य के आधार पर गांधी जी की चारित्रिक विशेषताएं लिखिए। या फिर ये नहीं आता है तो घबराएं बिल्कुल नहीं। बी में दे दिया गया, सेकंड में दे दिया गया, मुक्तिदूत खंडकाव्य के चतुर्थ सर्ग का कथानक अपने शब्दों में लिखिए। समझ में आ गई बात? आगे बढ़ते हैं। अगर आप लोग दूसरे जिले के निवासी हैं, खा देख लेते हैं, जिनके यहाँ ज्योति जवाहर खंड काव्य है, उनके लिए प्रश्न देख लेते हैं किस प्रकार से पूछा जा सकता है। ज्योति जवाहर खंडकाव्य के आधार पर जवाहरलाल नेहरू की चारित्रिक विशेषताएं संक्षेप में लिखिए, या फिर अगर ये नहीं आता है तो देख लेते हैं सेकंड में क्या करना है। ज्योति जवाहर खंडकाव्य का कथासार संक्षेप में लिखिए। अगला है गा में देखते हैं। गा में पहला पूछा गया है अग्र पूजा खंडकाव्य के पूर्वाभास सर्ग की कथावस्तु संक्षेप में लिखिए, या ये नहीं कर पा रहे तो आगे क्या दिया गया है, अग्र पूजा खंडकाव्य के आधार पर उसके नायक का चरित्र चित्रण करना है। आगे देखते हैं घा वाला जो खंडकाव्य है, मेवाड़ मुकुट खंडकाव्य है, उसमें आप लोगों से पूछा गया है खंडकाव्य के आधार पर दौलत का चरित्र चित्रण कीजिए। अगर नहीं आता है तो सेकंड वाला पढ़ लेते हैं, मेवाड़ मुकुट खंडकाव्य के आधार पर उसके छठे सर्ग का कथानक शब्दों में संक्षेप में लिखें। जी हाँ, अगला देखते हैं लखनऊ वासियों के लिए जो लखनऊ क्षेत्र में रहते हैं उनमें जो जय सुभाष खंड काव्य है उसके आधार पर कौन से प्रश्न दिए गए हैं। तो अंगा पहला, जय सुभाष खंड काव्य के आधार पर उसके नायक का चित्रांकन कीजिए। चित्रांकन मतलब चरित्र चित्रण कीजिए। तो आप लोग समझ गए होंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट भी है और सबसे ज्यादा इजी क्वेश्चन भी है, तो इसको कर सकते हैं, तो इसको करना है, नहीं तो सेकंड वाला देख लेते हैं क्या पूछा गया है। चलिए देखते हैं।
जी हाँ, सेकंड में आप लोगों से पूछा गया है जय सुभाष खंड काव्य के षष्ठ सर्ग की कथा संक्षेप में लिख देनी है। तो सात सर्ग हैं, उसी में छठे सर्ग की कथा अपने शब्दों में लिख देनी है, संक्षेप में लिख देनी है। समझ में आ गया, दोनों में से कोई एक ही करना है। चा में देख लेते हैं कौन कौन से दो हैं जिनमें एक आपको करने हैं। मातृभूमि के लिए खंड काव्य में के प्रथम सर्ग का कथानक अपने शब्दों में संक्षेप में लिखिए, या फिर मातृभूमि के लिए खंडकाव्य की कौन सी घटना आपको सर्वाधिक प्रभावित लगती है, करती है, संक्षेप में बताइए। उसके बाद छा में पूछा गया है कर्ण खंड काव्य के जो घूत सभा में द्रौपदी सर्ग का जो सारांश है उसी को लिखना है आप लोगों को अपने शब्दों में, या फिर जो आपने अपनी पाठ्यपुस्तक में पढ़ा है। तो अगला देख लेते हैं, कर्ण खंड काव्य के आधार पर श्री कृष्ण का चरित्र चित्रण कीजिए। उसके बाद जो अगला खंड काव्य है जा में, उसमें पहला प्रश्न कर्मवीर भरत खंड काव्य के आदर्श वर्ण सर्ग का कथानक संक्षेप में लिखना है। और दूसरा अगर आप लोग पहला नहीं कर पा रहे हैं तो दूसरा देख लेते हैं, कर्मवीर भरत खंड काव्य के आधार पर राम का चित्रांकन कीजिए। अगर ये आपके कोर्स में नहीं है तो अंततः जो बचा है वो आपके कोर्स में हो सकता है। तो झा देख लेते हैं, तुमुल खंड काव्य के आधार पर राम विलाप और सौमित्र का उपसार सर्ग की कथा लिखनी है आपको, और अगर नहीं आता है तो सेकंड तुमुल खंड काव्य के आधार पर मेघनाथ का चित्रांकन कीजिए। जी हाँ, समझ में आ गया होगा आप लोगों को, और मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने लिखना प्रारंभ कर दिया होगा और इसको खत्म करके आप लोग जल्दी ही इसको जो है व्हाट्सअप जरूर करेंगे। और मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग सर्वाधिक अंक के लिए प्रयास कर रहे हैं और कम से कम पंचानबे के ऊपर अंक प्राप्त कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट कीजिए, और मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने पूरा वीडियो देखा होगा और ये भी उम्मीद है आप लोगों ने वीडियो को सब्सक्राइब जरूर कर दिया होगा। धन्यवाद।